नमस्कार आप देख रहे हैं टीबी 24 और मैं हूँ आपके साथ हानन्या मिश्रा अक्सर आपने सुना होगा कि किसी की किड्नी फेल हो गई है किसी की किड्नी में डालसीज हो रही है तो किसी की किड्नी खराब हो गई है लेकिन क्या आप जानते हैं कि किड्नी होती क्या है तो आपको बता दे कि किड्नी बीन्स के आकार की दो अंग होती है जो शरीर की पसली की गुफा में लटकती रहती है यह आपके दोनों स्पाइन की ओर लगे रहते हैं किड्नी का मुख्य का प्रती मिनट एक कप खून से अच्छी चीजों को छान कर रख लेना और गंदी चीजों को पेशाप के रास्ते बाहर कर देना होता है यह यूरियन ब्लाजर से होते हुए दो पतली ट्यूप के माध्यम से शरीर से बाहर चला जाता है जब किड्नी खराब होता है तो लोग उसका इलाज करवाते हैं जब बिमारी दिन प्रती दिन बढ़ते जाती है किड्नी की तो आखरी समय में लोग किसी दूसरे शरीर का किड्नी अपने खुद के शरीर में लगवाते हैं लेकिन बीते दो महीने पहले की बार कही जाए तो अमेरिका के एक शक्स का किड्नी खराब हो गया था। इसके बाद उसने सुवर का किड्नी लगवाया। और वही अब उस व्यक्ति की मौत हो गई है। आई अब वस्तार से आपको पूरी कहानी बताते हैं। बता दे, बीते मार्च के महीने में बोस्टन में एक शक्स को सुवर की किड्नी लगाई गई थी। डॉक्टरों ने अनुवशिक रूप से संशोधित किड्नी को ट्रांसप्लांट किया और इसमें सफल्दा भी हासिल की। बोस्टन के मैसाचू सेट्स जर्नल अस्पताल के सरजनों के रिचर्ड स्लैमैन नाम के 62 वर्षिये व्यक्ती की सरजनी कर सुवर की किड्नी लगाकर उनको जीवन दान दिया गया था। और वो इस तरह की किड्नी ट्रांसप्लांट कराने वाले पहले व्यक्ती दुनिया के बन गया। मेडिकल एरिया में ये एक बड़ी सफल्ता मानी जा रही थी। और उन लोगों के लिए वर्दान से कोई कम नहीं माना जा रहा था जो किड्नी की समस्याव से लगतार जूज रहे हैं। लेकिन अब अमेरिका राज्य में मैसाचू सेट्स में सूवर की किड्नी लगवाने वाले 62 वर्षी या रिचर्ड रिक स्लेमान की मौत हो गई है। रिचर्ड को मार्च में जैनेटीकली मौडिफाइड सूवर की किड्नी लगाई गई थी। डॉक्टरों ने कहा था कि यह किड्नी कम से कम दो वर्षों तक रिचर्ट के शरीर में ठीक से काम कर सकती है जिसका अस्पताल में ट्रांस्प्लांट भी किया गया था उसने बताया कि रिचर्ट की मौत की वज़े सुवर की किड्नी नहीं थी ट्रांस्प्लांट करने वाली टीम ने रिचर्ट की मौत पर दुख भी जताया साथी साथ रिचर्ट ऐसे पहले शक्स थे जुनके शरीर में सुर की किड्नी ट्रांस्प्लांट की गई थी अब वहीं शक्स की मौत के बाद किड़नी प्रती रोपड करने वाली टीम ने एक बयान में कहा है कि स्लेमैन के निधन से वो बहुत जाला दुखी है और उनके परिवार के प्रती समेदन विवक्त करते हैं हाला कि टीम ने यह भी कहा है कि उनके पास ऐसा कोई संकेत नहीं है कि प्रती रोपड के कारड ही उनकी मौत हुई है रिचर्ट काफी समय से डाइबेटीज की चापेट में थे जिससे उनकी किड़नी खराब हो गई थी करीब 7 साल तक डालेसीज पर रहने वाले साल 2018 में मैसाचू सेट्स जनरल हॉस्पिटल में उन्हें एक इंसान की किड़नी ट्रांस्प्लांट की गई थी लेकिन 5 साल के भीतर ही वो फेल हो गई इसके बाद उन्हें सूवर की किड़नी लगाई गई थी रिचर्ट को जस सूवर की किड़नी लगाई गई थी उसे मैसाचू सेट्स के इंजेनिसिस ओफ कैब्रिज सैंटर में विक्सित किया गया था डॉक्टरों ने सूवर से उस जिन को निकाल दिया था जिससे इंसान को खत्रा हो सकता था साथे कुछ इंसानी जिन को भी इसमें जोड़ा गया था जिससे इसकी छमता में इजाफा हुआ इजेनिसिस कमपनी ने सूवर से उन वाइरस को भी डी अक्टिवेट कर दिया था जिससे इंसान को इंफेक्शन हो सकता था वही सलेमें के परिवार वालों ने भी ये कहा है कि सलेमें ने इस लिए दोबारा ट्रांस्प्लांट कर वाया था कि इस बिमारी से जूजरे हजारों लोगों को एक नया रास्ता मिल जाएगा और लोगों की जान भी बच जाएगी लेकिन अब अफसोस इस बात का है कि यह सर्जरी अब सफल रही और साथी साथ आपको बताते चले कि यह सर्जरी बिल्कूल भी सफल नहीं रही जाहे एक तरब डॉक्टरों ने कहाते कि दो वर्ष सलेमें जी बीत रहेंगे वही दो वर्ष की जगह अब सलेमें सिर्फ और स क्या प्रतिकरिया है जरूर कमेंट बॉक्स में ज़ाकर अपनी राय साथ जाकर अभी के लिए फिलहाल इतना ही देखते रहेंगे टीबी 24